हे व्हाट्सअप दोस्तों, welcome back to again new video. दोस्तों इस वीडियो में हम कुछ इस टाइप की photo editing करेंगे। जितनी Background में PNGs मैं यूज करूंगा उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हाँ दोस्तों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो और चैनल की बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लो। जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
जाए। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों Background को कर लेना है Picsart में ओपन। ओपन करने के बाद जाना है आपको ऐड फोटो पर। ऐड फोटो पर जाने के बाद आपको अपने मॉडल की PNG लेनी है। PNG लेने के बाद दोस्तों मैं इसे रोटेट कर लूँगा। तो दोस्तों मैं बता दूं, मैंने इसका पहले से Background रिमूव कर रखा था। आपको Background रिमूव करना नहीं आता है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहां से जाके वीडियो देख लेना। सिंपल इसे सेट करने के बाद सिंपल दोस्तों आपको कर देना है डन। फिर ऐड फोटो पर जाना है। ऐड फोटो पर जाने के बाद Background में जाना है और ब्लैक Background ले लेना है आपको। और सिंपल इस तरह से इसे इस पर एडजस्ट करना है। लेयर्स में जाना है और इसको मूव डाउन कर देना है। मूव डाउन करने के बाद जाना है इरेजर में। इरेजर में जाने के बाद आपको करना है इसको इन्वर्ट। इन्वर्ट करने के बाद जाना है आपको ब्रुश में। ब्रुश की सेटिंग आपको ये रख लेनी है और सिंपल इस तरह से आपको अपनी शैडो बना लेनी है। शैडो बनाने के बाद दोस्तों सिंपल आपको कर देना है डन। डन करने के बाद इसकी ओपेसिटी आपको अपने हिसाब से रख लेनी है और सिंपल कर देना है आपको डन। डन करने के बाद दोस्तों जाना है आपको स्टिकर में। स्टिकर में जाने के बाद दोस्तों आपको ये वाली PNG लेनी है और दोस्तों कुछ इस तरह से ब्लाइंड में जाना है और स्क्रीन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको सेट कर देना है। इसकी डुप्लीकेट लेयर बनाकर आपको इस तरह से आपको दूसरी जगह भी इसे सेट कर देना है। इसके बाद सिंपल दोस्तों डन कर देना है। फिर जाना है आपको ऐड फोटो पर। ऐड फोटो पर जाने के बाद आपको डॉग की PNG लेनी है। PNG लेने के बाद इसे आपको इसके इमेज पर सेट कर देना है। सेट करने के बाद दोस्तों सिंपल आपको इरेजर में जाना है। इरेजर में जाने के बाद इरेजर की ये सेटिंग रख लेनी है और सिंपल इस तरह से आपको इसको यहाँ से रिमूव कर देना है। सिंपल दोस्तों इसके बाद कर देना है आपको डन।
डन करने के बाद दोस्तों आपको इसे गैलरी में सेव कर लेना है। दोस्तों इसकी कलर ग्रेड हम Lightroom में करेंगे, तो दोस्तों इसे हम Lightroom में कर लेते हैं ओपन। Lightroom में ओपन करने के बाद दोस्तों आपको जाना है लाइट्स में। लाइट्स में जाने के बाद इसकी कॉन्ट्रास्ट को मैं बढ़ा लूँगा और इसकी हाईलाइट को मैं कम रखूँगा, शैडो को मैं थोड़ा बढ़ा लूँगा और वाइट को मैं थोड़ा कम रखूँगा और सिंपल ब्लैक को मैं थोड़ा कम रखूँगा। फिर दोस्तों जाना है आपको कलर्स में। कलर्स में जाने के बाद इसके टेम्परेचर को बढ़ा लेना है आपको और टिंट को भी आपको थोड़ा बढ़ा लेना है और इसकी सैचुरेशन को आपको थोड़ा घटा लेना है और सिंपल वाइब्रेंस को आपको थोड़ा बढ़ा लेना है। इसके बाद जाना है आपको इफ़ेक्ट में। इफ़ेक्ट में जाने के बाद इसकी क्लियरिटी को आपको बढ़ा लेना है और विग्नेट को आपको लगभग इतना रखना है। सिंपल दोस्तों आपको जाना है इसके बाद स्टूल में और इसकी शार्पनेस को आपको बढ़ा लेना है, नॉइस रिडक्शन को भी आपको बढ़ा लेना है और इसकी मास्किंग को आपको थोड़ा बढ़ा लेना है। तो देख सकते हैं guys, before and after, before and after. तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और चैनल की बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।